जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत है VJ ONLINE CLASSES में। तो guys very good morning all person, all human being, all living things. Guys जैसा आपको मालूम है, यानी कि कक्षा 11 भूगोल यानी कि ज्योग्राफी का चैप्टर नंबर 5 लघु उत्तरीय यानी कि क्वेश्चन आंसर। ठीक है गाइज, तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जनजातीय समुदायों के लिए वनों की महत्व महत्व का वर्णन कीजिए, यानी कि डिस्क्रिप्शन करना, हमने उसका वर्णन करना है। तो जनजातीय लोग जो होते हैं यानी कि समुदायों के लिए वनों का विशेष महत्व। ठीक है गाइज, यानी कि जनजातीय लोग कहते हैं जो इधर उधर झोपड़पट्टी में रहते हैं उनको जनजातीय लोग कहते हैं। जैसे थारू, बुक्सा, जौनसारी, ये सब जनजातीय लोगों में आते हैं। भोटिया, वन इस समुदाय के लिए आवास, रोजी रोटी के अस्तित्व हैं, यानी कि जो वन होते हैं इस समुदाय के लिए रोजी रोटी का काम करते हैं। जैसे कि भोटिया लोग होते हैं, तिब्बतन लोग होते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर अपना रैन बसेरा करते रहते हैं। छः महीने रहेंगे फिर दूसरी जगह शिफ्ट हो जाएंगे। ठीक है गाइज, और ये झूमिंग कृषि भी करते हैं। झूमिंग कृषि का मतलब होता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाकर खेती करना। ये उन्हें भोजन, फल, खाने लायक वनस्पति, शहद, पौष्टिक जड़ें, शिकार के लिए वन्य शिकार प्रदान करते हैं। वन उन्हें घर बनाने का सामान और यानी कि वन जो है लकड़ियाँ, वनों से हमें लकड़ियाँ, इमारती लकड़ियाँ और सामान बनाने के लिए, फर्नीचर बनाने के लिए कला की वस्तुएं भी देती हैं। ठीक है गाइस, यानी कि वन। इस प्रकार वन जनजातीय समुदाय के लिए जीवन और आर्थिक क्रियाओं के आधार पर यानी कि उपयोगी माना जाता है। 2001 में भारत के पाँच सौ तिरानवे जिलों में से एक सौ सतासी जनजातीय जिले हैं। ठीक है गाइज, यानी कि एक सौ सतासी। क्वेश्चन आ सकता है ऑल कंपटीशन, all exam, all board exam, 10th class, 12th class, board exam, graduation स्तर, पीजी स्तर, एंट्रेंस प्रवेश परीक्षाओं में, यानी कि पाँच सौ तिरानवे जिले भारत के कितने जिले हैं? पाँच सौ तिरानवे जिलों में से एक सौ सतासी यानी कि कितने जिले हैं भारत में, कितने जिले जनजातीय जिले हैं? तो 187 भारत में जनजातीय जिले हैं। ठीक है गाइज, इनमें देश का 59% प्रतिशत वन आवरण पाया जाता है। इससे पता चलता है कि भारत में जनजातीय जिला वन संपदा में धनी है। तो जो जनजातीय समुदाय जो है यानी कि भारत में वन क्षेत्र के मामले में धनी है। ठीक है गाइज, आगे देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत बाघ परियोजना का क्या महत्व है? यानी कि बाघ परियोजना है उसका महत्व। भारत में कितने बाघ संरक्षण क्षेत्र हैं? तो भारत में बाघों की संख्या संख्या को बढ़ाने के लिए बाघ संरक्षण परियोजना 1973 में प्रारंभ की गई। ठीक है गाइस, यानी कि बाघ परियोजना। भारत भारत में जो है बाघों की संख्या दिन प्रतिदिन घटती जा रही है, तो उसको बनाए रखने के लिए, मेंटेनेंस करने के लिए बाघ संरक्षण परियोजना यानी कि रिजर्व पार्क बनाए गए। तो 1973 में गाइस ये योजना प्रारंभ की गई, यानी कि बाघ संरक्षण परियोजना। क्वेश्चन आएगा गाइस, बाघ संरक्षण परियोजना किस वर्ष प्रारंभ की गई? तो 1973 आपका राइट आंसर होगा और तीन आंसर गलत होंगे। ठीक है गाइज, इसका मुख्य उद्देश्य भारत में बाघों की जनसंख्या का स्तर बनाए रखना है, यानी कि जो बाघ संरक्षण परियोजना उसका मुख्य उद्देश्य है बाघों की जनसंख्या का स्तर बनाए रखना, यानी कि उनको विलुप्त होने से बचाना है, जिससे वैज्ञानिक, सौंदर्यात्मक, सांस्कृतिक और पारिस्थितिक मूल्य बनाए रखे जा सकें। प्रारंभ में यह परियोजना नौ बाघ निश्चयों यानी कि नौ बाघ, शुरू में जो है कितने बाघ निश्चय बनाए गए? निश्चय का मतलब है अभयारण्य, यानी कि इसमें सोलह हजार तीन सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्र शामिल था। अब यह योजना चवालीस बाघ निश्चयों में चल रही है। इनका क्षेत्रफल सैंतीस हजार वर्ग किलोमीटर है, सत्रह राज्यों में व्याप्त है और सेवनटीन राज्यों में क्या है, व्याप्त है, यानी कि पाया जाता है। देश में बाघों की संख्या संख्या वर्ष 2006 में 1411 थी, जो 2010 में बढ़कर 1706 हो गई है। ठीक है गाइज, यानी कि पहले 2006 में जो थी बाघों की संख्या कम थी, फिर धीरे धीरे बाघों की संख्या बढ़ रही है। किस कारण? ये रिजर्व पार्कों की देन है। आगे चलते हैं। और गाइज जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए VJ ONLINE CLASSES को, और बेल आइकन ऑल प्रेस करें, घंटी दबाएँ, ताकि मेरे नोटिफिकेशन आपको सबसे जल्दी और सबसे पहले मिल जाएं। ठीक है गाइज, और अपने कमेंट्स मुझे यूट्यूब माध्यम के द्वारा भेजिए, मैं आपके कमेंटों का इंतज़ार करता हूं और उनका जवाब मैं तसल्ली से देता हूं। ठीक है गाइज, कोई गलती है उसको भी बताइएगा। तो चलिए गाइज आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न उत्तर। ऊंचाई के आधार पर हिमालय के वनस्पति कटिबंधों का वर्णन कीजिए, यानी कि हाइट स्थान पर। तो हिमालय पर्वतीय प्रदेश में ऊंचाई से संबंधित वनस्पति कटिबंध, तो कटिबंध देखते हैं।
ऊंचाई के आधार पर हिमालय क्षेत्र में वनस्पति को कई पेटियों में बांटा गया है। तो फर्स्ट पेटी है इसकी आपकी उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन। ठीक है गाइस, शिवालिक हिमालय की श्रेणियों में उच्च कटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन उगते हैं। साल यहाँ का मुख्य वृक्ष है। अब जो उष्ण कटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन, तो गाइस क्वेश्चन आता है उष्ण कटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन का मुख्य वृक्ष क्या है? तो यहाँ का मुख्य वृक्ष क्या है गाइस? साल। साल का पेड़ होता है साल सागौन, तो साल का पेड़ मुख्य वृक्ष है उष्ण कटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन का। डीपली क्वेश्चन आते हैं, आप डीपली ध्यान से पढ़िएगा, ध्यान से सोचिएगा, ध्यान से, यानी कि आप रटे और रटो मत। गाइज एक कहावत आपने सुनी होगी, इतिहास भूगोल बड़े बेवफा, रात को रटे और सुबह को सफा। तो हमने रटना नहीं है, रट के तो जो है यानी कि शाम तक याद हो जाएंगे और सुबह को भूल जाएंगे। तो हमने उसको समझ के पढ़ना है, बार बार पढ़ना है, ठीक है। तो लॉन्ग समय तक यानी कि एवरग्रीन हो जाएगा, हमेशा नहीं भूलेंगे। आर्थिक दृष्टि से, दृष्टिकोण से इसकी लकड़ी बहुत उपयोगी होती है। किसके? साल के पेड़ की। बांस भी यहाँ बहुत तादाद में पाए जाते हैं और बांस भी यहाँ पाए जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं सेकंड नंबर, शीतोष्ण कटिबंधीय चौड़ी पत्ती वाले सदाबहार वन। अब देखिए चौड़ी पत्ती वाले जो होते हैं वो सदाबहार वन, तो देखिए इन्हें आर्द्र पर्वतीय वन भी कहते हैं। आर्द्र मीन्स होता है नमी, यानी कि नमी वाले स्थान पर मिलते हैं। पर्वतीय क्षेत्रों में ये वन 1000 से 2000 मीटर की ऊंचाई तक मिलते हैं। ठीक है गाइस, इन वनों में आप क्वेश्चन को अपनी लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं, डिक्टो नहीं लिखना है कि सेम लैंग्वेज लिखना है, डाटा डिक्टो लिखना है, डाटा नहीं हमें भूलना है, और लैंग्वेज कन्वर्ट भी हो सकती है। ठीक है गाइस, अपनी लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं। इन वनों में चेस्टनट यानी कि देखिए शीतोष्ण कटिबंधीय चौड़ी पत्ती, शीतोष्ण कटिबंधीय चौड़ी पत्ती वाले सदाबहार वनों में देखिए चेस्टनट, चीड़, ओक, देवदार, birch, elder, poplar, elm, elm, maple, maple तथा सेब के वृक्ष उगते हैं। तो इतने ये मुख्य वृक्ष हैं गाइस, शीतोष्ण कटिबंधीय चौड़ी पत्ती वाले सदाबहार वनों के मुख्य वृक्षों के नाम हैं। तो इनको नोट कर लेना, अपने नोट्स बना लेना, और नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट्स हैं जो हमेशा आपके जीवन भर आपके बच्चों के भी काम आएंगे। पूर्वोत्तर भागों में जहाँ भारी वर्षा होती है उपोष्ण कटिबंधीय चीड़ के वन पाए जाते हैं। जहाँ ज़्यादा बारिश होती है तो वहाँ चीड़ के वन पाए जाते हैं। और गाइस जो हम वुड पॉलिश बनाते हैं और तारपीन का तेल जो लाते हैं हम, ठीक है गाइस, तो ये किससे बनता है? चीड़ के लीसा होता है। तो लीसा नामक जो मटेरियल होता है उसको प्यूरिफाई करने के बाद में तारपीन का तेल हमें प्राप्त होता है। ठीक है गाइज, क्वेश्चन आता है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑल कंपटीशन एग्जाम में कि तारपीन का तेल किस वृक्ष से निकाला जाता है? तो चीड़ के पेड़ से। ठीक है, और इससे हम बूट पॉलिश भी तैयार करते हैं जो हम अपनी सैंडल पे और शूज पे हम पॉलिश करते हैं। आगे चलते हैं गाइज।
संकुल या कोणधारी वन। अब संकुल या कोणधारी वन देखते हैं तो संकुल हिमालय यानी कि हिमालय पर्वतीय प्रदेश में 1600 से 3300 मीटर की ऊंचाई के मध्य चीड़, cedar, silver fir, spruce, सोनवर, oak, maple, birch, alder, blue pine के वृक्षों की प्रधानता है। ये कोमल लकड़ी के वृक्ष हैं, यानी कि कोमल लकड़ी होती है इनकी, जिससे कागज़, अब देखिए इनसे जो है क्या क्या बनाया जाता है, कागज़, लुगदी, दियासलाई आदि का निर्माण किया जाता है। ठीक है गाइज, जिसको हम लिखते हैं, यूज करते हैं तो कागज़ आदि का निर्माण करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं अल्पाइन वन। तो हिमालय पर्वत प्रदेश में प्रदेश में तीन हज़ार छः सौ, तीन हज़ार छः सौ मीटर से अधिक ऊंचाई पर अल्पाइन वन शंकु वनों का स्थान ले लेते हैं। इस प्रदेश में निम्न भागों में सिल्वर फर, बर्च, जू, जूनिपर के वृक्ष उगते हैं। इससे अधिक ऊंचाई पर कई काई एवं लाइकेन ही उगते हैं। ठीक है गाइस, लाइकेन होते हैं छोटी छोटी घास फूस होती हैं जो हरे शैवाल की तरह होती हैं, ये उगाते हैं। जैसे आप यानी कि नमी वाले स्थान पर देख सकते हैं। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, भारत में उष्णकटिबंधीय वर्षा का वितरण एवं विशेषताएं बताइए। तो उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, ठीक है गाइस, देखते हैं। जिन प्रदेशों में उष्ण जलवायु पाई जाती है वहाँ वर्षा का औसत 200 सेंटीमीटर या उससे अधिक रहता है। ऐसी जलवायु में किसी ऋतु विशेष में वृक्ष अपनी पत्तियाँ नहीं गिराते हैं, बल्कि वे सदैव हरे भरे, सदैव सदाबहार रहते हैं। विषुवत रेखीय वनों की भांति ये वन बहुत सघन होते हैं, यानी कि घने होते हैं। इनमें वृक्षों की ऊंचाई 60 मीटर या इससे अधिक हो जाती है। भारत में ये वन 4500 वर्ग मीटर किलोमीटर भूमि पर उग, उगते हैं, उगे हैं। असम, मेघालय, महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरल, त्रिपुरा, मणिपुर, पश्चिमी घाट, ओडिशा, पश्चिमी बंगाल के मैदानी भागों, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ठीक है गाइस, अंडमान निकोबार द्वीप समूह समूह में इन वनों का विस्तार पाया जाता है। इन वनों में ताड़, अब देखिए इन वनों में उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, तो ताड़, महोगनी, बांस, सिनकोना, बेंत, रबड़, रोजवुड, आवनुष आदि वृक्ष उगते हैं। तो गाइज वृक्षों का आप जो है डाटा लिख लेना। उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में कौन कौन से वृक्ष पाए जाते हैं, मुख्य वृक्ष। और आपने निकोबार द्वीप समूह, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप समूह, तो द्वीप की डेफिनेशन मैं आपको बताता हूँ गाइज। द्वीप किसे कहते हैं? तो द्वीप कहते हैं यानी कि वह स्थान जो चारों तरफ जल से घिरा हो उसको हम द्वीप कहते हैं, सिंपल सी भाषा में। ठीक है गाइज, आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं।
वनों का संरक्षण क्यों आवश्यक है? संरक्षण देखिए कंजर्वेशन, संरक्षण मीन्स होता है, इंग्लिश में कहते हैं कंजर्वेशन, यानी कि वनों का फॉरेस्ट कंजर्वेशन। तो फॉरेस्ट कंजर्वेशन का मतलब है वन हमारी राष्ट्रीय संपदा है गाइज। अगर हम किसी का संरक्षण करेंगे तो वो हमारे काम आएगा। ठीक है गाइज, जैसे माँ माता पिता हमारे संरक्षण करते हैं, यानी कि हमारी हर बात का ध्यान रखते हैं, सही गलत का, बच्चा क्या कर रहा है, कहाँ जाता है, क्या करता है, तो ये क्या है हमारा संरक्षण। कौन ध्यान देता है? माता पिता। तो वैसे ही वनों का हमें संरक्षण करना है, यानी कि उनको काटने से बचाना है और ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने हैं। ठीक है गाइज, एक पेड़ काटिए और पांच पेड़ लगाइए, तो ये हमें क्या होगा, संरक्षण प्रदान करेंगे, यानी कि वनों को हम संरक्षण देंगे। पारिस्थितिकी संतुलन प्राकृतिक परि पारितंत्र को बनाए रखने के लिए जहाँ एक और वनों का संरक्षण आवश्यक है गाइज, बहुत आवश्यक है। प्रदूषण को बहुत फैला रहे हैं हम, ठीक है गाइज, ज़्यादातर ह्यूमन बीइंग प्रदूषण फैलाने में लगा हुआ है और ओजोन परत को भी हम नुकसान पहुंचा रहे हैं दिन रात। ठीक है गाइज, वहीं दूसरी ओर वृक्षारोपण द्वारा वन क्षेत्र में वृद्धि करना भी अति आवश्यक है। राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार देश के एक तिहाई क्षेत्रफल पर वनों का विस्तार होना चाहिए। ठीक है गाइज, वनारोपण के अपनाए जाने के उपरांत भी देश में लगभग तेईस परसेंट क्षेत्रफल भी वनों का विस्तार हो पाया है। यानी कि कितने परसेंट भाग पर वनों का विस्तार है? तेईस परसेंट। क्वेश्चन आ जाएगा गाइज, देश में कितने परसेंट भाग पर वनों का विस्तार है, तो आप लिखेंगे ट्वेंटी थ्री परसेंट भाग पर वनों का विस्तार है। आगे चलते हैं। वनों से हमें अनेक प्रत्यक्ष आर्थिक लाभ प्राप्त होने के साथ साथ अप्रत्यक्ष लाभ भी प्राप्त होते हैं। वन जलवायु को समकारी बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इससे इनसे वायुमंडल को आर्द्रता की प्राप्ति होती है, अर्थात वन वर्षा कराने में सहायक होते हैं। मृदा की उर्वरता में वृद्धि करने, उसका संरक्षण करने, दलहनी एवं मरुभूमि के विस्तार को रोकने में वनों के योगदान को नकारा नहीं जा सकता है। ठीक है गाइज, आज विश्व की सबसे बड़ी समस्या पर्यावरण प्रदूषण की है। तो गाइज विश्व की सबसे बड़ी समस्या क्या है? पर्यावरण प्रदूषण की। आप देखते हैं बड़े-बड़े शहरों में जो घनी बस्तियां हैं वहाँ सांस लेना भी मुश्किल हो जा रहा है, क्योंकि शहरों में भी बहुत प्रदूषण हो रहा है। ठीक है गाइज, कल कारखाने, मोटरसाइकिल, व्हीकल्स, आजकल देख रहे हैं आप ज़्यादा से ज़्यादा हर व्यक्ति एसी गाड़ी ले रहा है। एसी से बहुत हमारा क्लोराफ्लोरा सीएफसी कार्बन निकल रहा है। ठीक है गाइज, बहुत सारी डिजीज भी बढ़ रही हैं। तो प्रदूषण की समस्या मुख्य है। इस प्रदूषण को रोकने में वन अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ठीक है गाइज, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस भूमिका का निर्वाह कर सकते हैं। यही नहीं, भूगर्भ में वनों के दावे दाब दाब रखने से कालांतर में कोयले की उत्पत्ति होती है। इन लाभों को देखते हुए वनों का अंधाधुंध शोषण नहीं किया जाना चाहिए। सभी नागरिकों का कर्तव्य है कि वे वनों क्षेत्रों में वृद्धि कर भावी पीढ़ियों के लिए सुरक्षित रखें। इससे हम अमूल्य संपत्ति का ब्याज ही काम में लाना चाहिए। पर्यावरण प्रदूषण की समस्याओं से निपटा जा सकता है। इस प्रकार वनों का संरक्षण किया जाना आवश्यक है। और गाइज, हमें वन ज़्यादा से ज़्यादा लगाने हैं, पर्यावरण को बचाना है। ठीक है, और मैं आपसे बार-बार निवेदन करता हूँ कि गाइज एसी, फ्रिज, ये इन अत्याधुनिक चीज़ों का इस्तेमाल कम से कम करिए। जहाँ नीड है वहीं करिए, बाकी इन चीज़ों ने प्रदूषण को बहुत बढ़ाया है। एसी ने तो खासकर प्रदूषण बदल कर रख दिया है, प्रदूषण को और एटमॉस्फेयर को चेंज कर दिया है। अब देखिए बारिश ही नहीं होती है समय से, शीतकालीन बारिश नहीं हुई है, तो ये सब क्या है? मौसम चेंजिंग, मौसम परिवर्तन की देन है। वन का अर्थ एवं महत्व स्पष्ट कीजिए। तो वन का अर्थ एवं महत्व है, वन या वनस्पति से तात्पर्य भूतल पर उगे पेड़ों यानी कि घास झाड़ियों से होता है। ठीक है गाइस, इनके उत्पादन में मानव का कोई योगदान नहीं होता है। वन क्या होते हैं? नेचुरल। वन प्रकृति की देन है, नेचुरल है। ठीक है गाइस, विश्व के सभी जीवधारियों को भोजन की प्राप्ति वनस्पति से ही होती है। यानी कि विश्व में जितने living thing, non living thing, तो लिविंग थिंग जितने भी प्राणी हैं उनको भोजन की प्राप्ति कहाँ से होती है? वनों से ही होती है। अरे भैंस या कोई भी है, गाय, बकरी, मुर्गी, मुर्गा, वो अगर आप उसको खाते हैं तो वो अन्न नहीं खाएगा तो आप कहाँ से खाएंगे? या तो फिर उसको इंजेक्शन के द्वारा, पोल्ट्री फार्म में इंजेक्शन के द्वारा दिया जा रहा है।
इन्हें प्राथमिक उत्पाद भी कहते हैं और वनों को हम जो है प्राथमिक उत्पाद भी कहते हैं। ठीक है गाइस, यानी कि प्राथमिक उत्पाद कहते हैं क्योंकि ये प्राइमरी भोजन यानी कि सभी के लिए भोजन बनाते हैं। हम भी कंदमूल फल खाते हैं तो ये प्राइमरी भोजन में आता है। इस प्रकार वनों का अर्थ उन पेड़ पौधों, लताओं एवं झाड़ियों से है जो प्राकृतिक रूप से स्वतः ही उगाते हैं, नष्ट होते हो, होते रहते हैं और मानव द्वारा स्वार्थवश नष्ट किए जा रहे हैं। तो ज़्यादातर वनों को हम जो है मानव ही बर्बाद कर रहा है। वनों का महत्व। वन अमूल्य राष्ट्रीय संपत्ति है। पारिस्थितिकी संतुलन, प्राकृतिक वन परितंत्र को बनाए रखने के लिए वनों का संरक्षण, उनके क्षेत्र में वृद्धि करना आवश्यक। वनों आर्थिक लाभ प्राप्त होने के साथ साथ अप्रत्यक्ष लाभ भी होते हैं। वन जलवायु को सरकार समकारी बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। वायुमंडल को आर्द्रता प्राप्त होती है, वायुमंडल में ऑक्सीजन की कमी नहीं होने पाती है और वन वर्षा कराने में सहायक होते हैं। मोस्ट इम्पोर्टेंट है गाइज। पेड़ पौधों की पत्तियाँ मृदा में आर्द्रता प्राप्त होती है, वर्षा कराने में सहायक होती हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं, वन्य जीव संरक्षण की महत्व टिप्पणियाँ। तो भारत में अनेक प्रकार के वन्य जीव संरक्षण पाए जाते हैं, परंतु उनका उचित संरक्षण न हो पाने के कारण अनेक प्रजातियाँ, अनेक प्रकार के वन्य जीव लुप्त प्राय हो चुके हैं। कुछ लुप्त हो गए हैं, जैसे डायनासोर लुप्त हो गया है, गिद्ध लुप्त हो गए हैं। जो गिद्ध, ठीक है गाइज, सफाई कर्मी जिसको हम क्या कहते थे, गिद्ध को एक सफाई कर्मी के नाम से भी जाना जाता था। ये स्टेनो पी, पी ओ वाले एग्जाम जो देते हैं ज़्यादातर आता है क्वेश्चन, ठीक है गाइज। और वन्य जीवों का शिकार हो रहा है जिससे लुप्त होते चले जा रहे हैं। कुछ व्यक्ति अपने मनोरंजन के लिए उनका शिकार या उनके अवशेषों फलस्वरूप उनकी अनेक प्रजातियां ही विलुप्त हो गई हैं। जब भी जीव की कोई प्रजाति विलुप्त होती है तो हम सदैव के लिए सजीव जगत के एक अंश को खो देते हैं। इसके साथ साथ श्रृंखला पर गहरा प्रभाव पड़ रहा है गाइज, ठीक है। जैसे कि आप देख रहे हैं पुराने ज़माने में गाड़ी गाइज गोरैया, गुलगुछियाँ, यानी कि गुलगुछिया कहते थे उसको लोकल लैंग्वेज में। गोरैया छोटी सी चिड़िया होती थी जो आंगन में फुदकती थी, आजकल वो विलुप्त हो चुकी है, दिखाई नहीं देती है गाइज। पर्यावरण एवं जीव जंतुओं का संतुलन गड़बड़ा जाता है। विचारणीय प्रश्न है कि यदि खाद्य श्रृंखला नष्ट हो गई तो पर्यावरण भी, पर्यावरण भी नष्ट होने के कगार पर हो जाएगा। फलस्वरूप मानव स्वयं भी विलुप्त हो जाएगा और मानव भी जाति भी विलुप्त हो जाएगी। देख रहे हैं आजकल आप, बारिश समय से नहीं होती है, कोई भी चीज़ समय से नहीं हो रही है, किसान परेशान है, ठीक है गाइज। इससे बचाव हेतु पारिस्थितिक संतुलन, जीवों के आर्थिक महत्व, जीवों के विभिन्न रंग, यही कारण है कि इससे बचाव हेतु पारिस्थितिक संरक्षण, जीवों के आर्थिक महत्व, जीवों के विभिन्न रंग रूप अथवा व्यवहार के कारण ही। आगे देखते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में वनों के वितरण का वर्णन कीजिए। तो भारत में वनों का वितरण, भारत में वनों का वितरण बड़ा ही आसान है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में 86.93 93 भूभाग पर वनों का विस्तार है, जबकि हरियाणा में मात्र तीन परसेंट हरियाणा में जबकि हरियाणा में मात्र तीन दशमलव आठ परसेंट भाग पर भी वन है। अरुणाचल प्रदेश में यानी कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में देखिए eighty point six three और अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा में साठ परसेंट से भी अधिक भूभाग पर वन है। चित्र यानी कि देखेंगे नीचे बड़े भूभाग भागों पर वन आच्छादित कम है। राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार देश में कम से कम एक तिहाई भूभाग पर वन होते हैं। मोटे तौर पर हिमालय प्रायद्वीपीय पहाड़ियों के 60 परसेंट क्षेत्र पर वन क्षेत्र, विशाल मैदानों में 20 परसेंट क्षेत्र पर वनों का विस्तार होने के लिए पाया जाता है। कनाडा, जर्मनी, संयुक्त राज्य अमेरिका, जापान में वनों का प्रतिशत भारत में अधिक है। ठीक है गाइस, वर्तमान समय में देश के लगभग 45 परसेंट भाग पर यानी कि वन क्षेत्र पाए जाते हैं। आगे देखते हैं गाइस, पाकिस्तान, ये सब हमारे पड़ोसी देश हैं। भूटान, बांग्लादेश देख रहे हैं आप, म्यांमार। ठीक है गाइस, अत्यधिक उपयोग से वनों का ह्रास हुआ है, जिससे पारिस्थितिक तंत्र प्रभाव और वनों की मृदा तेजी से हुआ है। भूमिगत जल प्रभाव भी कुप्रभावित हुआ। सामाजिक वानिकी फार्म नियंत्रित कर सकते हैं। ठीक है गाइस, भारत में सामाजिक वानिकी के महत्व का वर्णन। भारत में सामाजिक वानिका के महत्व का वर्णन देखते हैं।
पापा।
तो गाइज आज के लिए इतना ही काफ़ी है। और जो है आप जो है नोट्स बनाएं। और गाइज जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल प्रेस कर लें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा गाइज। ठीक है गाइज, क्योंकि वीडियो बहुत मेहनत लगती है, समय खर्च होता है। मैं आपके लिए रात दिन जग कर और ये सब अवेलेबल कराता हूँ। आगे अच्छे से अच्छे मोटिवेशनल न्यूज़ और न्यूज़ और सारे सब्जेक्टों के लिए मैं आपको दिन रात एक करके अवेलेबल कराता रहूँगा। तो गाइज़ और पर्यावरण को बचाए रखें, ज़्यादा से ज़्यादा वृक्ष लगाएं, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएं, काटे नहीं। एसी, हीटर, फ्रिज, गीज़र इनका कम से कम इस्तेमाल करें, सी एफ सी को बचाए रखें। ठीक है गाइज, तो जय हिंद, जय भारत।